सो हे फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी बढ़िया होंगे। तो भाई लोग, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं maro character के top three tips and tricks के बारे में, यानी कि आप maro character को बढ़िया तरीके से कैसे यूज़ कर सकते हैं, यानी कि best use of Maro character. तो भाई अगर आपको जानना है तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखना। सो गाइस, मेरा नाम है विशाल, आप देख रहे हैं white spirit gaming YouTube channel. तो चलिए वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। तो भाई लोग, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हमारे गेम का new character मारो आज हमारे गेम के अंदर आ चुका है। और भाई इसका मैंने आज सुबह ही एक कंपैरिजन वीडियो डाला था क्रोनो के साथ, तो अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप ज़रूर से उस वीडियो को देख लेना, आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो यार अब अगर हम बात करें maro character के टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में, तो भाई ये जो टिप्स एंड ट्रिक्स है ना, अगर आपने इनमें से किसी भी एक या फिर दो को फॉलो कर लिया ना, तो आपको maro character का मैक्सिमम फ़ायदा देखने को मिलेगा, आप इसका बेस्ट यूज़ कर पाएंगे। तो यार वीडियो काफ़ी यूज़फुल है, हो सके तो वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कर देना। सो गाइस, इसके टिप्स एंड ट्रिक्स को जानने से पहले आपको पहले जानना चाहिए कि भाई इस कैरेक्टर का जो एबिलिटी है वो क्या है, इसका क्या काम है बेसिकली गेम के अंदर। तो बेसिकली भाई लोग, इसका जो एबिलिटी है वो कुछ ऐसा है कि भाई अगर आप अपने एनिमी से थोड़ा सा डिस्टेंस में हो या फिर एनिमी आपसे थोड़ा सा डिस्टेंस में है यानी कि दूर है, तो भाई आपका जो डैमेज है वो 25% से इंक्रीज़ हो जाएगा। और साथ ही में अगर उसके ऊपर मोको का, सीरो का या फिर ड्रैकी पेट का जो मार्क होता है अगर वो है तो भाई उसके साथ 3.5% और इंक्रीज हो जाएगा, यानी कि मैक्स लेवल पे आपका जो टोटल डैमेज इंक्रीज होगा डिस्टेंस बढ़ाने पे वो होगा 28.5% का। सो गाइस, अब अगर हम बात करें हमारे टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में, तो बेसिकली जो सबसे पहला टिप है वो है कि ये जो कैरेक्टर है ना वो स्नाइपर्स और सपोर्टर्स के लिए काफ़ी बढ़िया है। यानी कि अगर आप सपोर्टर हो अपने टीम का या फिर आप स्नाइपर हो तो भाई आप इस कैरेक्टर को ज़रूर से यूज़ करना, क्योंकि सपोर्टर का जो काम होता है वो हमेशा ही होता है कि दूर से वो अपनी टीम को कवर दे। और इस कैरेक्टर का जो एबिलिटी है वो यही है कि अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस से अपने एनिमी को फायरिंग करेंगे तो आपका जो डैमेज है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस से अपने एनिमी को फायर करेंगे तो भाई आपके टीममेट के लिए आसानी होगी कि सामने वाले एनिमी को बहुत ही ईजिली वो मार दे, क्योंकि भाई ऑलरेडी आपके पास जो कैरेक्टर है उससे आपका जो डैमेज है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो अगर आप स्नाइपिंग कर रहे हैं या फिर सपोर्टर है तो आप इस कैरेक्टर को ज़रूर से यूज़ करना, इससे आप अपने एनिमी को डैमेज देंगे तो उसको ज़्यादा डैमेज पड़ेगा, तो आपके टीममेट के लिए आपके एनिमी को मारना काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो इस तरीके से आप maro character का बेस्ट यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली अगर आप स्नाइपर है या फिर सपोर्टर है तो ज़रूर से आप इस कैरेक्टर को यूज़ कर लीजिएगा। सो यार अब अगर हम बात करें अगले टिप के बारे में, तो भाई जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अगर किसी एनिमी के ऊपर मार्क आ रहा होता है तो भाई उसके ऊपर जो डैमेज है वो एडिशनल 3.5% से इंक्रीज हो जाता है maro character का यूज़ करके। तो बेसिकली अगर आप maro character का यूज़ कर रहे हैं तो आप साथ में या तो सीरो को रखिए या तो आप मोको को रखिए या फिर आप ड्रैकी पेट को रखिए। इससे होता क्या है कि इससे आपका जो एनिमी है वो मार्क हो जाएगा और इससे आपको थोड़ा सा ज़्यादा डैमेज देखने को मिलेगा, यानी कि आपको 25% तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही में मोको, सीरो और ड्रैकी के साथ में होने से आपको 3.5% एक्स्ट्रा डैमेज भी देखने को मिल जाएगा। तो बेसिकली अगर आप सपोर्टर है अपने टीम का या फिर स्नाइपर है या फिर आप लॉन्ग रेंज में बहुत बढ़िया फाइट लेते हैं तो तब गाइज आप मारो के साथ मोको को रखिए या फिर सीरो को रखिए या फिर पेट में ड्रैकी पेट को रखिए। इससे आपको maro character का मैक्सिमम फायदा मिलेगा, यानी कि आप maro character का बेस्ट यूज़ कर पाएंगे। तो भाई लोग पैसे लगाए हैं तो भाई यूज़ भी तो सही से करना पड़ेगा ना। सो गाइस अब अगर हम बात करें थर्ड टिप के बारे में, तो भाई थर्ड टिप के अंदर आपको हाई डैमेज वाले गन्स यूज़ करने हैं। तो अगर आप एक स्नाइपर है तो भाई नो डाउट आप एम ए टू बी और ए डब्ल्यू एम चलाइए, या फिर अगर आप ए आर यूज़र है तो आप ड्रैगुनोव, एस के एस और वुडपेकर को यूज़ कीजिए, क्योंकि गाइस इन तीनों के जो डैमेज है वो काफ़ी ज़्यादा है लॉन्ग रेंज के अंदर। और साथ ही में अगर आप maro character को यूज़ करेंगे तो उनका जो डैमेज है वो और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, जिससे आप अपने एनिमी को बहुत ही आसानी से मार पाओगे। और वही बात है कि अगर आप सपोर्टर है तो आप अपने टीम को बहुत अच्छा सपोर्ट भी कर पाएंगे। तो बेसिकली भाई लोग अगर आपकी एक टीम है तो भाई आप कोशिश कीजिए कि आपके टीम के अंदर जो स्नाइपर है या फिर जो सपोर्टर है उसके पास ये कैरेक्टर ज़रूर हो, क्योंकि अगर उसके पास ये कैरेक्टर होगा तो वो सामने वाले एनिमीज को ज़्यादा डैमेज दे पाएगा और आपकी टीम में जो रसर्स होंगे उनके लिए ईजी हो जाएगा कि सामने वाले स्क्वाड को ईजिली वाइप आउट कर सके। तो अगर आप चाहें तो इस कैरेक्टर को ज़रूर से यूज़ करना, काफ़ी बढ़िया कैरेक्टर है। और सबसे बड़ी बात यह है कि भाई ये एक पैसिव स्किल कैरेक्टर है, यानी कि आपको कोई भी कूल डाउन टाइम का वेट नहीं करना पड़ेगा और साथ ही में आप इसके अंदर क्रोनो, Alok, वुकोंग किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली भाई लोग कैरेक्टर काफ़ी बढ़िया है, अगर आप चाहते हैं तो इसको यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी यूजफुल कैरेक्टर है। और साथ ही में अगर मेरे बताए हुए टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करते हैं तो आपको इसका मैक्सिमम फायदा देखने को मिलेगा, आप इसका बेस्ट यूज़ कर पाएंगे। सो गाइस बस यार आज के इस वीडियो के अंदर इतना। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जो टिप्स एंड ट्रिक्स है वो पसंद आया होगा, यूजफुल लगा होगा। तो भाई अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों में इसको शेयर कर देना, और अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन आएगा उसको प्रेस करके ऑल पे प्रेस कर देना हमारे ऐसे वीडियोस को आगे भी देखते रहने के लिए।